Hello everyone and welcome back once again for the sessions of summaries. आज हम जो डिस्कस करेंगे वो class 11 की poem number 5 Father to Son की समरी रहेगी। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम देखते हैं कि इस पोएम में हमारे पास क्या है। Father to Son poem जो है ये पोएम कंपोज की गई है एक इंग्लिश पोइटेस के द्वारा जिनका नाम है Elizabeth Jennings. So this poem has been composed by an English poetess, Elizabeth Jennings. A very painful and agonizing relationship between a father and a son has been mentioned in this poem. तो ये जो पोएम है हमारे पास, इसमें एक बहुत ही सैड सा रिलेशनशिप रिप्रेजेंट किया गया है, प्रेजेंट किया गया है between a father and a son. तो देखते हैं इसकी डिस्क्रिप्शन। अब देखिए ये जो पोएम है वो शुरू कैसे होती है, इसकी शुरुआत कैसे होती है। इसकी जो शुरुआत है ना वो एक डायलॉग बेसिस से होती है जिसमें फादर जो है वो कुछ बोल रहे हैं। देखते हैं कि क्या कहते हैं हम। The poem begins with the description of a father who is speaking about his son. तो वो जो फादर हैं वो किसके बारे में बात कर रहे हैं, वो अपने सन के बारे में, अपने बेटे के बारे में बात कर रहे हैं। He tells that there is a kind of generation gap between them. That is sort of generation gap जो हम कहते होते हैं ना कि हम एक अलग एज ग्रुप को बिलोंग करते हैं, हमारे पेरेंट्स एक अलग एज ग्रुप को बिलोंग करते हैं, तो थॉट्स वगैरह बहुत ही अलग होती हैं, डिफरेंट होती हैं। तो एक काइंड ऑफ जनरेशन गैप जो है वो एक फादर फील कर रहे हैं between him and his son. So both of them have lived in the same house for years. अब जो अकॉर्डिंग टू द पोएम हम आगे अगर समरी बनाएं तो ये डिस्क्रिप्शन हमें क्या बताता है कि जो फादर हैं और जो सन हैं वो दोनों कई सालों से एक ही घर में रह रहे हैं, but there seems to be no sign of understanding between them. मतलब उन्होंने काफी टाइम एक साथ गुजारा तो है, लेकिन फिर भी दोनों के बीच में कोई भी साइन ऑफ अंडरस्टैंडिंग, मतलब एक दूसरे को समझना, ये बिल्कुल भी नजर नहीं आ रहा है। The father is trying to rebuild the relationship with his son. तो जो फादर हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि वो दोबारा से अपने बच्चे के साथ, अपने सन के साथ अपना वो पुराना जो रिलेशनशिप है वो दोबारा से बिल्ड कर सकें। He wishes to have a relationship as they possessed when his son was a child. तो वो किस तरीके का रिलेशनशिप चाहते हैं? वो चाहते हैं कि जब मेरा बेटा एक बच्चा हुआ करता था, एक किड हुआ करता था, चाइल्ड हुआ करता था, तो उस वक्त जो उन दोनों के बीच में रिलेशनशिप हुआ करता था, वो चाहते हैं कि सेम वही रिलेशनशिप हम दोनों के बीच में हो जाए। जनरली क्या होता है कि जब बच्चा छोटा होता है तो फादर खेलते हैं, खूब मौज मस्ती करते हैं। तो इस तरीके से फादर चाहते हैं कि मैं चाहता हूं कि इस तरीके का ही रिलेशनशिप हो जाए, क्योंकि उस वक्त एक सन जो होता है वो टोटली अपने फादर पर रिलाई करता है, भरोसा करता है। शायद अब ऐसा भरोसा नहीं रहा है, इसीलिए जो फादर हैं वो अपने इस रिलेशनशिप को रीबिल्ड करना चाहते हैं। आगे क्या कहते हैं? He admits that the seed of understanding has been killed and they speak like strangers. तो वो अजनबियों की तरह बात करते हैं, उन्होंने ये महसूस किया है। तो according to this particular poem जो फादर हैं वो क्या महसूस करते हैं कि जो समझ का एक बीज है, दैट मीन्स समझ जो है वो खत्म हो चुकी है, जैसा कि ऊपर आया कि there is no sign of understanding, तो इसलिए वो समझ का जो बीज है, जो सीड है, वो खत्म हो चुका है, वो मर चुका है। और वो दोनों आपस में कैसे बातें करते हैं, एक स्ट्रेंजर की तरह, एक अजनबी की तरह बातें करते हैं। अपनी फीलिंग्स शेयर करना और कुछ कॉमन इंटरेस्ट के बारे में बात करना, इस तरीके की कोई भी बात दोनों के बीच में नहीं होती है। अब अगर हमें सन के बारे में देखें तो सन के बारे में हमें क्या बताया है, दैट मीन्स बेटे के बारे में हमें क्या बताते हैं। The son who is grown up now, मतलब जो कि अब बड़ा हो गया है, हैज हिज ओन डिजायर्स। देखो हम सबके साथ यही होता है कि जब हम बड़े होते हैं तो हमारी खुद की कुछ डिजायर्स, खुद के कुछ इंटरेस्ट हो जाते हैं। तो इस पोएम में भी हमें ऐसा ही कुछ बताया गया है कि बच्चा बड़ा हो गया है, उसकी खुद की कुछ विशेज हैं, कुछ डिजायर्स हैं। He does not understand why his grief changes into anger. अब ऐसा भी होता है ना कि हम कई बार दुख होते हैं, दुखी होते हैं, हमें कई बार किसी चीज को लेकर बहुत ही ज्यादा उदासी महसूस होती है, लेकिन हमें पता नहीं चलता कि हम बेवजह अपनी उस उदासी के चलते हुए अपने पेरेंट्स के साथ एंग्री क्यों हो जाते हैं। तो यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ है कि बच्चे को भी, सन को भी दुख तो है कि उसका रिलेशनशिप उसके फादर के साथ इस तरीके का क्यों हो गया है, लेकिन अपने उस दुख को वो जाहिर कैसे करता है, वो अपने फादर के साथ एंग्री होकर ही जाहिर करता है। तो दैट मीन्स उसे सही तरीके से, किस तरीके से प्रेजेंट करना है अपने इमोशंस को, अपने फादर के साथ कैसे बात करनी है, वो नहीं आ रहा है। The father wishes his son returns home. तो फादर जो है वो क्या कोशिश कर रहे हैं, वो क्या उम्मीद लगा रहे हैं कि उनका बेटा जो है वो घर वापस आ जाए। तो दैट मीन्स कि वो अब एक कॉमन घर में भी नहीं रह रहे हैं, पहले रहा करते थे लेकिन अब नहीं रह रहे हैं। He wants to forgive him and share the same piece of land, yet they cannot share same thoughts. तो अब आपको क्या बताते हैं कि however he wants to forgive him, कि वो अपने बेटे को माफ कर देना चाहते हैं जो भी शायद गलतियां उसने की हैं उसके लिए। और सेम पीस ऑफ लैंड का मतलब यहाँ हम सिंपल ये कहेंगे कि एक ही घर में रहना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी जो दोनों की थॉट्स हैं, दोनों के जो विचार हैं, वो सेम नहीं हो पा रहे हैं।
They want to join their hands, जिन्हें हमें पोएम में एम्प्टी हैंड्स कहा गया है कि दोनों जो हैं वो अपने हाथ मिलाना चाहते हैं, but they are not able to do so and they continue to live their empty lives. और दोनों जो हैं वो ऐसा कर नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से दूरियां जो हैं वो और ज्यादा बढ़ती चली जाती हैं। तो इस तरीके से हमारी ये पोएम जो है वो कंप्लीट हो जाती है। मुझे उम्मीद है कि समरी आपको समझ में आ गई। हम बेसिकली इस पोएम से क्या कंक्लूड कर सकते हैं? देखिए, this is a universal fact, this is a universal experience. So the universal experience of generation gap and misunderstandings has been explained in this poem. तो इस पोएम में बड़े ही प्यारे तरीके से एक फादर और सन के डायलॉग के जरिए जो विश्व स्तर पर, जो हम यूनिवर्सल लेवल पर देखते हैं कि किस तरीके से माँ बाप और बच्चों के बीच में एक जनरेशन गैप आ जाता होता है, गलत फहमियां पैदा हो जाती हैं, ये सब आपको इस पोएम के जरिए बताया गया है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये पोएम बहुत ही आसानी से समझ में आ गई है कि इसमें आपको क्या बताया गया है। काइंडली चैनल के साथ जुड़ जाइए अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं। वीडियोस को शेयर करना, लाइक करना और अपने व्यूज कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you so much for watching the video and have a nice day.